तुनिशा के आत्महत्या के मामले में नए नए पहलू सामने आ रहे हैं। तुनिशा के मां ने शीज़ान पर कई आरोप लगाए। हमारे साथ एक मेहमान हैं Rayya Labib, और इन्होंने भी शीज़ान पर कई आरोप लगाए। रैया, क्या कहेंगी you know कि आप शीज़ान को लेकर काफ़ी कुछ जानती हैं, क्या कुछ जानती हैं जो आप हमारे बीच रखना चाहेंगी?
जी आ, मैंने तुनिशा को तीन चार साल से जानती हूँ। तो उसने जब भी मुझे मिलती थी ऑलवेज शेयर करती थी कि बहुत ज़्यादा I mean sad रहती थी वो। जब भी मैं पूछती थी उसको uh, इतना सैड क्यों रहती हो, या फिर एनी टाइम फ़ोन कॉल में बिजी रहती थी वो, लाइक ऐसा लगता है जैसे कि फ़ोन पे झगड़ा हो रहा है, झगड़ा चल रहा है। तो मैंने जब भी पूछती थी तब भी वो बोलते यार मेरा बॉयफ्रेंड ना बहुत ज़्यादा मुझ पे डाउट करते हैं, बहुत ज़्यादा मुझे कंट्रोल करना चाहता है, मुझे ऑलवेज बोलते हैं इधर मत जाओ, उधर मत जाओ, ये मत करो, ये मत करो, ये पहनो, वो पहनो, मतलब तुम दुपट्टा लेके निकला करो, उस टाइप बातें उसने मुझे शेयर की थी। तो कई बार ऐसा हुआ, लास्ट टाइम मैंने जब भी उसको आ, मिले I mean पास से, तो उसने मुझे शेयर की थी, आ, मैंने देखा तुम्हारी नोज़ इतना रेड रेड हो रखा है, तुम इतना रोने रोने को क्यों हो रखी हो। तो फिर उसने मुझे बोला यार आ, मेरे बॉयफ्रेंड का ना बहुत सारे लड़कियों के साथ I mean चक्कर है, बहुत सारे वो ड्रग्स लेता है, बहुत वायलेंट हो जाता है जब भी वो वायलेंट होता है। और मैं जब भी पूछती हूँ कि इतना सारी लड़कियों के मैसेजेस तुम्हारे पास कहाँ से आते हैं, कि तुम इतने लड़कियों के साथ ये, ये सब क्या है, तुम्हारा क्या चल रहा है एग्जैक्टली, तो वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते, बहुत वायलेंट हो जाते, वो मारने तक की चले आते हैं। तो ये सारी बातें उसने मुझसे शेयर की थी।
तो रैया, अगर बात की जाए, जैसा कि हमें उनकी माँ ने एलिगेशन लगाया, आरोप लगाया है कि मेरी बेटी बहुत बदल चुकी थी, जो इस्लामिक कल्चर्स हैं उनकी तरफ ज़्यादा रुख मोड़ रही थी, तो उस पर क्या कहना है आपने, आपने क्या नोटिस किया?
आ, मैंने आ, कुछ महीने पहले एक बार हाजी अली जाते हुए देखा। मैं हाजी अली से बाहर निकल रही थी और वो अंदर की तरफ जा रही थी, तभी वो शीज़ान के साथ थी और उसने ज़्यादा बात हो नहीं पाई, काफ़ी भीड़ भाड़ थी और वो जब भी बॉयफ्रेंड के साथ होते हैं ऐसे भी ज़्यादा बात करती नहीं है, तो नॉर्मली हाई बोल के निकल गई।
साथ ही अगर बात की जाए तुनिशा की, तो तुनिशा कभी परेशान लगी या कुछ आपने नोटिस किया तुनिशा से मिलकर, उनसे जानने की कोशिश की कि क्या रिश्ते में क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या बातें हो रही हैं जिसकी वजह से परेशान है?
लास्ट टाइम जब भी मैं मिली थी तब वो बहुत ज़्यादा परेशान थी। वो परेशान इसलिए होती थी कि शीज़ान के साथ उनका अफेयर चलता है और वो इसको कंट्रोल में रखना चाहते हैं, उसके बाद फिर वायलेंट हो जाते हैं, गुस्सा करते हैं, फिर वो सारी चीज़ों को लेकर वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस थी। इस बात को लेकर उन दोनों के बीच में बहुत लड़ाई झगड़ा होता था।
साथ ही अगर बात की जाए तुनिशा से आपकी फ्रेंडशिप कैसे हुई, उसके बारे में कुछ बताइए, क्योंकि कहाँ आप लोग मिले और कितने साल पुरानी दोस्ती है?
आ, हमारी दोस्ती अराउंड थ्री फोर इयर्स के है और हम लोग मिले थे एक पार्लर में मिले थे।
जहाँ पे उसके नियर बाई शूटिंग चल रहा था, वो पार्लर में आए थे, तो वहाँ पे हमारी इंट्रोडक्शन हुई और वहीं से हमारी एक फ्रेंडशिप नॉर्मली स्टार्ट हुई।
तुनिशा से आखिरी बात क्या हुई थी या क्या बताया था उन्होंने तुनिशा ने?
किस बारे में?
किसी भी कोई भी बात हुई हो आपकी आखिरी बात जो आप दोनों की हुई हो?
लास्ट टाइम यही बात हुई कि वो रोने रोने को हो रही थी, उसकी नोज में रेडनेस लग रहा था। जब भी मैंने पूछा उसको कि तुम इतना ज़्यादा डिप्रेस क्यों हो, आंखों के नीचे ब्लैकनेस आ रही थी, तो तब भी मुझे उसने शेयर की थी, यार मेरे बॉयफ्रेंड के साथ बहुत झगड़ा होता है, मेरे बॉयफ्रेंड ऐसा ऐसा है, दूसरे लड़कियों के साथ अफेयर है उसका, वो ड्रग्स लेते हैं तो बहुत वायलेंस हो जाते हैं। जब भी मैं पूछती हूँ इतनी सारी लड़कियाँ कौन है, तुम ऐसा क्यों करती हो मेरे साथ, तो तब भी वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं, इतना गुस्सा हो जाते हैं राक्षस की तरह कि मैं अगले सवाल नहीं करूँ, मतलब मतलब मैं डबी रहूँ। तो ये बातें उसने शेयर की थी।
साथ ही आप हमने ये भी माना पाया था कि आपकी कोई एक फ्रेंड थी जिसको शीजान ने उसे भी डेट किया था।
हाँ, एक नॉर्मल फ्रेंड थी जो हम लोग कुछ साल पहले साथ में काम करते थे, आई मीन मॉडलिंग में थी वो। तो वो वो मुझे बताई कि शीजान खान की एक्स गर्लफ्रेंड रह चुकी है। तो उसने मुझे बोले कि सच में शीजान खान ऐसा है, ऑलमोस्ट सारे लड़कियों के साथ ऐसा ही करता है और ऑलवेज वो नशा करते हैं, बहुत वायलेंट हो जाते हैं, लड़कियों के साथ झगड़ा करते हैं, तो वो रिलेशनशिप में आई मीन ऑनेस्ट नहीं रहता है। तो उसने मुझे ये बातें शेयर किया कि ये एकदम से सच है।
साथ ही भैया ये भी कहा जा रहा है कि लव जिहाद का भी मुद्दा है, यहाँ पर लव जिहाद की काफी बातें हो रही हैं, तो क्या लगता है आपको?
लव जिहाद वाली बातों पे हाँ मुझे ये आता है कि शीजान ने डिक्लेयर किया कि मैंने इसलिए ब्रेकअप किया तुनिशा के साथ because मैं मुस्लिम हूँ, वो हिंदू है, और दूसरी बात ये है मेरी एज ज़्यादा है और उसकी एज कम है। तो मेरे मतलब ये है, जब आप प्यार करने चले आते हो, जब प्रपोजल डालते हो, जब किसी लड़की के पीछे पड़ते हो, तब भी आप नहीं सोचते हो लव जिहाद की मानना चाहिए, आपको रिलीजन देखना चाहिए, देख के प्यार करना चाहिए। जब भी आप स्टार्टिंग पीरियड जो आप स्टार्ट करते हो, प्यार की शुरुआत करते हो, तब आप कुछ नहीं देखते हो। लेकिन जब ख़त्म हो जाता है, आई I mean mean, आपका दिल भर चुके हैं, तब भी आप देखते हो लव जिहाद, I mean like religion, I mean Muslim, Hindu. तो ये सारी बातें मैं नहीं मानती, प्यार में ऐसा कुछ होता नहीं है, हमें मानना भी नहीं चाहिए।
साथ ही आप जैसा कि बता रही हैं आप उनकी दोस्त हैं, जैसा कि उनकी माँ ने कई आरोप लगाए हैं कि जब उन, उसने अगर सुसाइड करने की कोशिश भी की तो उनकी माँ का यह कहना है कि हो सकता है कि वो जिंदा हो जब वो लोग कमरे में पहुंचे हो, तो उस पर आपका क्या कहना है? आपको उस पर शक है या क्या कहेंगे?
आ, हो सकता है कि मुझे नहीं लगता है कि तुनिशा सुसाइड की हद तक पहुंच सकती है। ठीक है, मैं मान लेती हूँ शीजान खान ने एक बार डिक्लेयर किया कि वो ऑलरेडी सुसाइड पहले भी करने वाली थी, तो आ, मुझे ऐसा लगता है इसका जिम्मेदार या फिर शीजान होंगे या फिर पंद्रह मिनट में ऐसा क्या हुआ आफ्टर ब्रेकअप वो लोग साथ में लंच किया, आई I mean mean, जहां तक मुझे सुनाई पड़ा कि उन लोगों ने लंच किया, तो उसके रूम में पंद्रह मिनट में ऐसा क्या हुआ कि उसने सुसाइड की। तो हो सकता है, मुझे भी डाउट होती है और ऑलमोस्ट सभी लोग बोल रहे हैं कि हो सकता है शीजान खान ने ऐसा कुछ कर दिया है कि वो बर्दाश्त नहीं कर पाई सुसाइड की, या फिर वो सुसाइड नहीं की, या फिर कुछ मर्डर हो सकता है, मर्डर भी हो।
मर्डर, मर्डर आपको लग रहा है?
या
अब क्या उम्मीद कर रहे हैं you know कि अब ये बुरा वक्त तो है ही तुनिशा के परिवार वालों के लिए भी, उनको बस एक उम्मीद है कि उन्हें इंसाफ मिल जाए। तो आप क्या कहना चाहेंगे उस पूरे मामले को लेकर? और साथ ही चौदह दिन की कस्ट-, जुडिशियल कस्टडी भी मिल गई है अब शीजान को।
आ, मेरी, मैं यही कहूँगी कि आ, इसका प्रॉपर इंक्वायरी होना चाहिए, प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। आ, इसमें प्रॉपर प्रूफ के साथ शीजान खान, सही में शीजान खान का मिस्टेक है, उसने इन, वो इन्वॉल्व है तुनिशा के सुसाइड में, तो उसको सजा मिलना चाहिए। तो मैं यही कहूँगी कि तुनिशा को इंसाफ मिले, एक माँ की बेटी गई है उनको इंसाफ मिले और शीजान खान को सजा मिले।
थैंक यू रहे हमसे बात करने के लिए। उम्मीद करते हैं कि जो इस इंसाफ की आप बात कर रही हैं वो तुनिशा को मिले और जो जस्टिस है वो लोगों के बीच जो सच्चाई है वो बाहर आए। थैंक यू सो मच हमसे बात करने के लिए। कैमरा गौरव नाई के साथ मैं उमेश शुक्ला, आज तक, मुंबई।